बात कर लेते हैं बंग की जंग की दरसल आज इलेक्शन कमिशन की टीम पश्चिम मंगाल का दौरा करने वाली है मोकिल चुनाव आयुकत सुनिल अरोडा की टीम दो दिन बंगाल में रहेगी विदान सभा चुनाव की तयारों का जाइजा लेने के लिए टीम जा रही है अप्रेल और मई 2021 में पश्चिम मंगाल विदान सभा के चुनाव होने है मुता सरकार ने न्यूकते किये अपने दो अधिकारी तो देखिए आज एलेक्शन कमिशन के टीम पश्चिम मंगाल का दौरा करने माली है दो दिन का ये दौरा है और पश्चिम मंगाल में जिस सरीके के हालात है शांती पूर्ण चुनाव कराना एक बड़ा सिर्दर्द बना हुआ है चुनाव आयो के लिए कि इस हालात में इस महाल में के सरीके से शांती पूर्ण चुनाव कराए जाए और ये हुजाए कि मुख्य चुनाव आयो आज जब पश्चिम मंगाल के दौरे पर होंगे तो निगाहें उनके वीक उपर होंगी कि वो क्या पैसला लेते हैं पिलकुल तो एप्रिल मैं दो हजार एकिस में पश्चिम मंगाल में विदान सबाद चुनाव होनी और साथ ही ममताव सरकारी निफ्टे की अपने दो अधिकारी तो पश्चिम मंगाल में चुनाव का काउंट ओन शिरू हो चुका है और केंद्रे चुनाव आईयो की टीम आज समद 10 बजे कोल गता पहुँच रही है सीसी सुनील अरोडा राजनितिक दलों के प्रतिनिधियों से मिलेंगे कानून ववस्ता के मुद्धे पर प्रदेश के अधिकारियों के साथ उनकी बैठक भी होगी एप्रिल में 2021 में विदान सबाद चुनाव होने हैं और इन चुनावों में राजनितिक हिंसार रोकना और अंतरिक हालातों को बहतर बनाए रखना चुनाव आयो के लिए बहुत बड़ी चुनावती है भारतिये प्रशासनिक सेवा के अधिकारी सुमार की महापात्रा को सयंक्त मुख्य चुनाव अधिकारी बनाए गया है और साथी संग मित्रा गोश को अतरिक्त मुख्य चुनाव अधिकारी न्यूक्त किया गया है देखे आप चुनावायू के टीम वहाँ पर पहुँच रही है और दूसरी ओर दिल्ली में बीजेपी की तयारी जोर पकड़ रही है बंगाल चिनाव पर दिल्ली में बीजेपी की यह बैठक होने वाली है अमिश्या और जेपी देड़ा बैठक में मौझूद रहेंगे प्रदेश प्रभारी, कैलाश वजवरगी और सभी संगठन मंत्री भी इस बैठक में मौझूद रहेंगे शाम 6 बजे बीजेपी कारेले दिल्ली में ये बैठक बुलाई गई है बिल्कुल तो दो बड़े नेता, दो दिगज नेता बीजेपी की इस बैठक में शामिल होने वाले इसे आप अंदासा लगाएं कि इस बैठक कितनी महत्वपूर है बंगाल चिनाप को लेकर के पार्टी एहम रणनीती बनाएगी एक और बीजेपी की तरफ से लगातार दंबर हजार आएगी दोसों से जादा सीटे पश्चिम मंगाल में जीत कर वो पश्चिम मंगाल में ना सिर्फ पर्चम लेराएगी बलकि स्तरकार भी बीजेपी की बनने वाली है और वहीं दूसरी हो उसकी रणनीती क्या होगी इसे तैक करने के लिए आज शाम छे बजे दिल्ली कारेले में ये एहम बैठक बुलाई गई है साथी पश्चिम मंगाल में त्रिणमल कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच सियासी जग लगातार तीच होती जा रही है टीमसी ने ता मदन मित्रा ने बीजेपी कुछ नोती दे दिये और कहा कि यदि हमसे किसी ने बंगाल मंगा तो हम उसे चीज देंगे बीजेपी ने भी मित्रा को उन्ही के अंदास में जवाब दिया है देखे मैं तो अकबर हूँ मेरा घर में जोदावाई रती है बीजेपी ये तो सही है तोलत है एजेंसी है सरकार है दुनिया का सब कुछ है तुमारे पास लेकिन मेरा साथ मेरा माँ है मेरा अमाँ है दूद चाओ तो खीड देंगे कश्मीर चाओ तो चीड देंगे और आवाज आज कुणा से उट रहे है सुनो बीजेपी वालो दूद मांगो तो खीड देंगे अगर बंगाल मांगो तो चीड देंगे चुना में सबसे ज़्यादा जो लीट देगा वो हमारा कुणा ये हनीव का इलाका है ये मेरा वादा है सफर में हो या फिर घर पर अब हर खबर होगी आपकी हठेली पर एप स्टोर पर जाएं और डाउनलोड करें जी हिंदुस्तान है पाच भाशाओं में चुनें अपनी पसंद की भाशा जी हिंदुस्तान के लाइब टीवी पर कीजिए क्लिक और देश दुनिया की हर खबर पर रखिये 24 घंटे अपनी नज़र